गुद मॉर्निंग क्लास आप सभी अच्छे होंगे घर पे सेफ और सुरक्षत होंगे ठेक है आज हम माइक्रो बाइलाजी जो आपका पेपर नमबर जू लॉजी पेपर नमबर थर्ड का बीएसे सेकेंडियर का सेक्शन भी है सेक्शन भी उसमें हमने अभी तक अभी तक हमन क्षे में बेक्टरियाल डिजिएसे के अज हम फूर्दर ऊग्रमृशी普 और करेंगे घके प्हरो के दियुक्तिया के और अफरे करेंगे टिकेक प्रोपीम हां अभ्याज्ड को कि नीजीं की है तो आप देख़ेंगा यहां पर आज मैंने एक स्ट्रक्चिर्य प्रोपीम च डिया कांड ऑका कांड डाव भंध करने का कान करता आपका 57 रीजन करता है फिर देखेंगा यहां पर सकी बाड़ी पर capsule के बाद में आप cell wall वाला reason देखेंगे cell wall और plasma membrane reason देखेंगे cell wall ठीक है और plasma membrane यहाँ पे present होते है plasma membrane आपका कैसे होता है nature का यह cytoplasmic membrane होता है और semi permeable in nature होता है ठीक है यहाँ पे आपका ETC भी situated होता है आपके plasma membrane में ठीक है mainly ATP के synthesis में या energy provide करने का काम करता है ठीक है आपके bacterial cell को और यहाँ पे plasmid present होता है जो कि हम extra chromosomal DNA considered करते हैं ठीक है other than circular DNA इनके पास क्या present होता है plasmid ठीक है यह extra chromosomal DNA की तरह हम consider करते हैं फिर देखेगा यहाँ पे एक rounded structure देख रही है आपको single double single होता है ठीक है single structure होती है double stranded nature की होती है secular और haploid nature में देखने को मलता है यहाँ पे DNA ठीक है cytosol present होता है inside the cavity अंदर वाले पार्ट में फिर देखेगा यहाँ पे ribosomes भी present होते हैं जो कि protein protein synthesis का काम करते हैं ठीक है तो हम kingdom monera में सारे प्रोकेडियोर्स को include करते हैं इन में देखिए जो cell wall है cell wall का जो composition कैसा होता है polysaccharide plus amino acid present होता है non cellulosic nature के होते हैं यह ठीक है membrane bounded organelles इन में क्या होते हैं absent होते हैं for example like mitochondria, lysosome, ER यह सब absent होते है nuclear membrane यह फिर nuclear envelope भी क्या होता है इन में absent होता है एक membrane structure प्रेजेंट होती है जो कि किससे बनी होती extension of plasma membrane ठीक है extension of plasma membrane से एक membranous structure प्रेजेंट होती है cell के अंदर जिसको हम क्या बोलते है visosome बोलते है इसका basic function function किसमें है respiration और secretion process में यह क्या होता है आपका involved होता है प्रोसेस में involved होता है अब देखिएगा bacteria's के अंदर mode of nutrition क्या होता है bacteria's के अंदर mode of nutrition आपका होता है सेपरोफाइटिक या फिर पैरासाइटिक ठीक है सेपरोफाइटिक मतलब जो डैट या टिके सेपरोफाइट्स बोलते हैं ठीक है पैरासाइटिक नेचर जो होस्ट पे किसी और और अर्गिनिजम पे रहके अपना survival इंशॉर करते हैं वह पैरासाइटिक नेचर के होते हैं ठीक है और यहां पर साइटोप्लास्में मेंब्रेन में स्टीरोल या फिर आपका कॉलेस्टॉल qa do content और अपसेंट होता है ठीक है नहीं देखने को मिलता और इनमें जो डी- प्रॉड़क्शुन का मोड है वो क्या होता है एस्छनות ऑफ रिप्रॉड़क्शं होता है ठीक है यहां पर बाइनरी fission देखने होती है ठीक है तो अभी तक हमने यहां पर यह डिसक्स किया है अब हम मुव्मेंट की बात करेंगे तो आपके प्रोकेरियोट्स में जो मुव्मेंट है वो कौन इंशॉर करता है फ्लैजिला इंशॉर करता है तो देखेगा मुव्मेंट के लिए फ्लैजिला प्रेजेंट होता है यहां पर जो की बिएव कटा है इस लोको मोटरी ओर्गिन और आप देखेंगे इनकी बाडी पे जो फ्लैजिला है वो डिफरेंट नंबर में और डिफरेंट लोकेशन में प्रेजेंट होने की वज़से हम इनको डिफरेंट नेम्स देते हैं ठीक है तो फ्लैजिला इनकी बाडी में can be located can be located on different on different location और उसी के बेसिस में हम इनको डिफरेंट नेम्स देते हैं और एक्जांपल देखेगा किसी बैक्टेरिया पे अगर फ्लैजिला प्रेजेंट नहीं होता तो हम उसको बोलते हैं मोनो ट्राइकर्स और फ्लैजिला प्रेजेंट एक ही नंबर पर अगर फ्लैजिला प्रेजेंट होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं मोनो ट्राइकर्स फ्लैजिला प्रेजेंट ओवर देखेगा नेक्स्ट जब फ्लैजिला दोनों पोल्स में प्रेजेंट होता है दोनों पोल्स पे बैक्टेरिया के लुकेटेड होता है तो हम इसको बोलते हैं एंफी ट्राइकर्स जब फ्लैजेटीला क्या हो आपके पोल्स साइड ऑफ पूल्स पे प्रेजेट हो है फिर देखिएक अगर एक ही पूल पे मल्टीपल फ्लैजीला अगर प्रेजेंट होता है तो हम उसको बोलते हैं लोफो ट्राइकस क्या बोलेंगे लोफो ट्राइकस लोफो ट्राइकस is more than more than one flagella on single pole on one pole sorry on one pole that is your लोफो ट्राइकस ठीक है फिर देखिएगा जब more than one flagella दोनों poles पर प्रेजेंट होते हैं तो हम इसको बोलते हैं एम्फी लोफो ट्राइकस एम्फी लोफो ट्राइकस ठीक है more than one flagella on both poles then it is known as amphi लोफो ट्राइकस ठीक है फिर एक होता है आपका पैरी ट्राइकस जिसमें क्या होता है कि फ्लेजीला ओवर दा पैरिफेरी ओफ दा बोडी हर साइड में प्रेजेंट होता है तो हम उसको बोलते हैं आपका पैरी ट्राइकस फ्राइकस और वी किन से अपने ओन फैरेंट ऑफ देला प्रेजेला प्रेजेट ओल ओवर दा पॉडी प्रेजेंट ऑवर दा बोडी बोडी पैरिफेरी बैंक से लिग कि कि थेक है फिर आजे देखेगा अब हमने यहां पे अभी तक क्या दिसकस किया है मुवमेंट के लिए लोको मोटरी औरगन बैक्टिरियास के अंदर फ्लैजीला प्रेजेंट होता है फ्लैजीला लोकेशन के बेसिस पे हम इनको डिफरेंट नाम देते हैं ठीक है देखिए का जिन में फ्लैजीला एपसेंट होता है उसे हम क्या सिंगल में फ्लैजीला प्रेजेंट होता है इसे बोलते हुँं साइड पोल के दोनों साइड पे फ्लैजीला अगर प्रेजेंट होता है तो हम इसको क्या बोलते हैं अगर के यह अगर पोल पे located है तो हम उसे बोलते है लोफो ट्राइकस जात लोटनाओ पोल पे एभ को दिंधें लोगेडेट है तो हम उसकोते हैं ट्राहे करें यह हम एप Coach कि अब इसे पता चलता है कि अलोवर अर्थ यह प्रेजेंट होते हैं तो यह आपको एर में भी देखने को मिलेंगे वाटर में भी देखने को मिलेंगे इवन एक्स्ट्रीम कंडिशन में भी है ना हाश हैबिटाट में भी आपको देखने को मिल सकते हैं पर एक्जामपल जैसे डेजर्ट हुआ होट स्प्रिंग रीजन होँआ ठीक है स्नौ वाला एडिया हुआ इसनो प्रिंग देखने को मिल सकते हैं या फर हाइ सौल्ट कंसेंट्रेशन में भी आपको ये देखने को मिल सकते हैं ठीक है तो हैबिटाट आट देखेगा एर वाटर बेसिकली अगर हम ओवर और समप करके बात करें तो ये हर जगा प्रेज़ंट होते हैं आपके हर रीजल में प्रेज़ंट होते हैं कंडिशन में भी आपको देखने को मलते हैं तरISScos estaris ऊपने близी और dando about Products a इ inspirative lyon मेंबरेन बात करेंगे बैक्टिरिया की शेप के बारे में तो शेप के बेसिस पे भी हमने बैक्टिरिया को डिवाइड कर रहा है ठीक है देखिएगा चार टाइब के होते है शेप रस्ट्रक्चर पहला है आपका कोकाई जो की कैसे मेचर का होता है स्पेरिकल शेप नैचर का होता है ठीक है spherical shape you can't say circular पूरा circular नहीं होता ठीक है it is somewhat spherical ठीक है spherical होता है एक होता है आपका basili form basili form या shape जो की कैसा होता है rod shape rod shape ये आपका rod shape है फिर एक होता है spiruli shape spiral spiral shape या spiruli okay that is यहाँ पर क्या होता है helical form में present होता है आपका जो bacteria की जो shape है जो structure है वो कैसी होती है helical form की होती है और आप देखेंगे कि जो end terminals होते है वहाँ से ऐसे reasons भार निकलेवे होते है ठीक है basically यह आपका spiral shape है फिर last आता है आपका vibrio that is coma shaped ठीक है coma shape देखने को मिलता है ठीक है अब देखेगा हम bacteria की classification करेंगे bacterial classification करेंगे बेस्ट और उनके मॉर्फो लॉजिकल ठीक है मॉर्फो लॉजिकल एनाटॉमिकल स्टेनिंग की बेसिस पे बेस्ट आन पैथोजी नी जिनिस सी ठीक है इसके बेसिस पे हम क्या करते हैं bacteria को classification करते हैं ठीक है तो मैं कुछ points बता रही हूं कहां पे आपको mention कर रहे हूं उसके basis पे हम क्या करते हैं materi अका classification करते हैं तो पहला तीसरा है, staining के basis पे, gram staining के basis पे भी हम क्या करते हैं, इनका classification करते हैं, ठीक है, based on pathogenicity, that means कि ये pathogen cost करता है, कि नहीं है, अगर pathogenic है, तो pathogenicity हो गया, और non pathogen है, मतलब कोई pathogenicity cost नहीं करता बोड़ी में, तो हम उसके basis पे divide कर देते हैं, तो mainly two types में होते हैं, एक तो pathogen और एक non path pathogenic, ठीक है, I hope आपको यहां तक समझ में आया होगा, तो अब यहां पर हम बात करेंगे, next, based on relationship, कैसा relationship है, इनका host के साथ, उसके basis पे भी हम क्या कर सकते हैं, इसको बता सकते हैं, करते हैं, based on relationship of host organism और environmental factor के basis पे भी हम bacteria को classify करते हैं, ठीक है, ठीक है, तो अभी तक हम ने देखा, कि हम bacteria के उपर based classification करते हैं, तो पहला criteria क्या है, morphological ठीक है, morphological जिसे की shape size के basis पे ठीक है, इनके basis पे हम करते हैं, anatomical ठीक है, फिर staining purpose के basis पे ठीक है, फिर देखें, pathogenicity cause करता हैं कि नहीं करता है, उसके basis पे करते हैं, अब हम यहाँ पे थोड़ा elaborated manner में इसको discuss करेंगे, morphological यह जितने भी आपके जो biological जो classification factors थे ना, इनको हम यहाँ पे थोड़ा elaborate करके study करेंगे, वहाँ पे हमने briefly introduce करवाया आपको, तो देखें, morphological में हम क्या करते हैं, बेसिकली shape और size की यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, shape और size की बात करते हैं, देखेंगा, true bacterias जो होते हैं, true bacterias जो होते हैं, इनका क्या होता है, shape की basis पे अगर हम देखें, तो कैसे, अभी हम ने जस्ट अभी पढ़ा, कोकाई shape का होता है, जो की spherical होता है, फिर आपका basily, that is road shape, spiral, जो की helix shape का होता है, spirula, sorry, this is आपका vibrio, ये कैसा होता है, coma shaped का होता है, ठीक है, true bacterias, में हमें ये देखने को बलता है, फिर देखें, next, capsule के basis पे, capsule के basis पे, तो अगर किसी में capsule present है, तो हम उसको क्या बोलते है, capsulated, ठीक है, capsulated, when there is presence of capsule, और capsule नहीं है, अगर outer area में capsule layer नहीं है, तो हम उसको बोलेंगे, non-capsulated, that means absence, absence, okay, अब देखिया, based on staining की अगर हम बात करते हैं, based on staining, staining की basis पे बात करते हैं, तो देखिये, एक तो होते हैं, आपकी gram staining, घिक है, gram staining, जिसमें क्या होता है, कि हम gram staining देखते है, peptidog lichen की layer की thickness के उपर, ये depend करता है, ठीक है, gram staining करते हैं, अगर जिसमें stain हो जाता है, वह positive होता है, ठीक है, जिसमें peptidoglycan की लेर क्या होती है बड़ी होती हो प्रस्रीस्ट कर लेता है और जिसमें एपसेंट होती है उसमें क्या होती है जो आपकी peptidoglycan की जो लेर है वो क्या होती ही छोटी होती है फिर देखेंगे एक होता है भजिला घ्रणियल का है कि बंक डिमय कर र Ratla के सांथ mm जारी निवाज चांट में क्रेंगे लूटक्या को टाय। एउ सिंगल ग्रणियल प्रेजन होता है एंशी रिकुस यो यह और une जिएश 591 इसúde that is your amphitricus फिर देखिएगा फिर लोफो ट्राइकर्स what is लोफो ट्राइकर्स can you recall it more than one flagella on one pole that is your lofo tracus then next is peri peri tracus what was that peri tracus आपका क्या था जब periphery पर पूरी रीजन पर क्या है फ्लेजिला प्रेजन्ट वो बैक्टिरिया की तो हम इसको क्या बोलता है peri tracus बोलता है ठीक है फिर देखिएगा बेस्ट ऑन पैथोजीनिसिटी बेस्ट ऑन पैथोजीनिसिती दाटनें लिखिएगो लीठी लीठी कॉस करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं पैोजैनिक बोलते हैं नचर में ठीक है और जो लिभि लीटी या पैथोजेनिक कोस्ट नहीं करते है तो दो पैथोजेनिक पेथोजेनिक पर पैथोजेनिक हमने क्लासिदिए कर दिया इनको जैने अब देखेंगा और तीसरा फॉर्म होता है यहां पर common cell that is bacteria आपका non pathogenic होता है लेकिन act कर सकता है as a pathogen ठीक है that is which are non pathogenic but can act as pathogen as well ठीक है फिर देखिए हम based on relationship अगर हम देखें तो based on relationship जैसे कि हमने बात किया कि इनका कैसा relationship पॉस्ट और्गिनिस्म से तो यह कैसे होते हैं सेप्प्रोफाइटेक होते हैं nature में या mode of nutrition के basis पर भी बोज़कते हैं relationship established किया जाता है ठीक है तो देखिएगा यह कैसे होते हैं सेप्रोफाइटेक होते हैं एक तो जो कि या decade material पर क्या करते हैं शर्वाइफ करते हैं ठीक है और एक कैसा होता है परसाइटिक नेचर का इनका behavior शो करता हैं यह यह relationship शो करते हैं फिर देखिएगा different environmental factors भी यहां पर क्या होते हैं आपके involve होते हैं इसमें क्या होता है different parameters होते हैं जैसे कि temperature हो गया आपका pH हो गया oxygen हो गया oxygen की dependency ठीक है यह सब आपका किसमें आता है different environmental parameters में आता है ठीक है और example temperature then pH then oxygen dependency तो देखिए temperature के basis पे temperature के basis पे भी हम डिवाइड कर सकते हैं आपके बैक्तिरिया को जो की normal temperature में survive कर जाते बैक्तिरिया उनको हम क्या बोलते हैं मीजोफाइल्स पूलते हैं ठीक है यह यूज़ली temperature रिंज इनमें 20 से लेके 40 degree centigrade का होता है ठीक है फिर एक दूसरे आते हैं हमारे thermophiles जो की क्या होता है अबफ जो अबफ फिफ्टी से लेके आपके एक डिगरी सेल्शियस पे सर्वाइव करने वाले जो बैक्टेरिया होते हैं उनको हम क्या बोलते है थर्मोफाइल्स बोलते हैं ठीक है अबफ 50 to 80 degree celsius एक आपके होते हैं जो फ्रीजिंग पॉइंट पे जो बैक्टेरिया रहते हैं उनको साइक्रोफाइल्स पोलते हैं और फ्रीजन्स पर ने तो यह तो यह वह समेल मीज ह然 चाहिए तो यह आपके फ्रीज टाइंप यह जो सत्inas के लिटर के लिजर पर हमें सes साइक्डास कोह्तर एक Скरण थो सबते हैं था वरुटर जो में on the सब्सक्राइब जो आपकर करते हैं तhrी जो कर सकते हैं यह सब्सक्राइब नक्राइब नीक्षे हुआ यह कशना कि दीचरी नियुल्य तक आपको clear हो गया होगा students अब देखिए next point था हमारा oxygen dependency oxygen dependency के basis यह कैसे होते हैं यह aerobic हो सकते aerobic हो सकते aerobic that means जो की और जहां पर oxygen के presence में respiration चो करते हैं अपना एक्टिव रहते हैं एक होते obligative and aerobes जो की क्या होते हैं जिनको oxygen के requirement नहीं होती यह आपके कौन से होते हैं obligated and aerobic इनको क्या है ओटू रिक्वाइड नहीं होता है फिर दूसरे होते हैं आपके micro aerophilic थीक है इनमें क्या होता है इनमें यह लो लो ओटू में भी भी क्या कर सकते हैं ग्रो कर सकते हैं ठीक है इनको micro aerophils पूरते हैं अब आधर कुछ और हम देखेंगे कुछ और environmental factors या कुछ और factors जो कि हम classification के लिए यूज करते हैं बैक्टेरियल क्लासिफिकेशन के लिए जैसे मोटाइल और नॉन मोटाइल के बिसस पे थीक है हम इनका division करते है classification करते हैं या फिर sensitivity के basis पे कोई drug या dose के साथ कैसा behavior शो करते हैं या sensitivity शो करते हैं ठीक है इसके basis पे या फिर कोई भी chemical agents के साथ ठीक है आई हूप यहां तक आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंस अब देखिए यहां तक आज हमने डिसकस कर लिया है अब हम एक बार ब्रीफ ली इसको रिवाइस कर लेंगे ठीक है पूरी चीज को तो देखिए आज हमने क्या किया है तो स्टुडेंस देखने की कोशिश सीच प्रोकिरियू चैल में तो हमने यहां पर स्टूश्व्य के मेंप्रेजिया का इसमें पर नेचर का होता है ठीक है इस पर क्या होता है आपका ETC लोकेटेड होता है ठीक है इलेक्ट्रों कास्पूंड चेन लोकेटेड होता है ठीक है इसके जैसे एनर्जी का जो सोर्स है इसको यहां से एनर्जी प्रॉवाइब करता है ठीक है एनर्जी का सोर्स है बेसिकलिप फि कि इसनित मिन्हों में डिख लीजेगा तक यह लिख लिख लिजेगा मेंब्रेनस स्ट्राक्चर प्रेजन डुटा मैं सिस्कों था कि अपका मीजोजूंप लोल डूगेटड बूल्त हुआ कि इस ट्रक्टर और यह पे यह भी लाइक स्ट्रॉक्चर प्रेजेट होता हैज फिर बिया किरिक फेलेंट लॉट यहां पर अमईनो एसिट्स प्रेजेंट होते हैं टिक नॉन सेल्ोलो म्म्मरेंस प्रेजेट हैं जो में पर उपर बताए आपको कि मीजोजॉम में जो की extension होता है प्लास्मा मेंबरेन के extension को जो इंसाइट दा सेल होता है उसका हम क्या बोलते है मीजोजोम हम क्यों ते कहां रेसभाईडिविन और सीखरेशन प्रोसेस थीग की पोल और प्रोफालचम का नीट्रीशन इन षवलिज रा वियुकल होता है ते कि दिन वीरम ते की लाँ चैना प्रियूडिक्थ प्रोज़ेय क। वहीजार करने दीदेखिएया Concernation जोकी लूकोमोटरी और यहां प्रुझेー fragla K नाे लॉकेशन पे उसके निम्स बेरेंगे देखिए ऐसा अगर इंधिते हुआ था रायम है तो आउसलों यह प्रेजिल पीजेश था ने हमतिक निवी में, जयता यहे प्राइक सब्सक्राइ का था ग्री दो एड गुल जाती है और जाल्जाओं वेले हमाविक भरिलता है यहीह उसकाहँ, आपको देखने को मिल रहा है और परीफेरी में पूरे रीजन में अगर आपको देखने को मिल रहा है और परीफेरी में पूरे रीजन में अगर आपको देखने को मिल रहा है फ्लेजिला अगर आपको देखने को मिल रहा है और परीफेरी में पूरे रीजन में अगर आपको तो हमने देखा कि microbes क्या होते है 60% एर्या पर लीव करते है अर्थ पे 60% एर्या जो 60% एर्याट यह पर लीविंग मैटर है एर्थ पे देट इस यह अ मैक्रॉब्स ठीक है तो हम देख सकते हैं कि यह कोस्मो पलडी टीशन होते हैं मतलब हर सर्फेस पे हर रीजर में प्रेजर होते है अर्थ में तो यह एर में मिल सकता है में water पे soil पे desert पे hot spring या extreme conditions पे भी हमें देखने को मिल सकता है इनका प्रेजर फिर बैक्टेरिया की shape की basis पे हमने इनको चार टाइप्स बता रखिए तो देखिएगा कोकाई that is spherical shape और फिर आप कारता है विब्लिया that is coma shape ठीक है अब हम इनका बैक्टेरिया का classification देखने वाले हैं पे तो बैक्टेरिया का classification किन पेरामिटर्स पे बेस करता है तो पहला पेरामिटर है morphological ठीक है फिर anatomical पिर staining purpose के basis पे फिर based on pathogenicity फिर इनका relationship host organism के साथ कैसा relationship यह स्टैबलिश करते हैं उसके basis पे और कुछ environmental factors पे इंवारिमेंटर्स पे इंवाल्फ है तो अब हम यहां पे देखिए फॉर्दर देखेंगे इनको थोड़ा इसाथ एक इसाथ पेरामिटर कने up तो पहला देखिए गाब कुक्याज खराए क्या लिप अरूंघ एव्यागा लिव्याख स्टैप का कि कंड़ते हैं थेयनको खरते हैं फ्यक्री करते हैं था है में आप वियर मार्फिर गर क्लासिफिकाशन के पीरमेंटर्स में ग्या प्रोवाइब करते हैं तो हमने इनको डिवाइट कर रखा है जो ग्राम स्टेनिंग के बेसिस पर कर रखा है हमने डिविजन यहां पर फिर देखेगा फॉर्दर फ्लैजिरा के बेसिस पर हमने अभी देखा जैसे जो नीविक अर न चुछ ने करते हैं ओने के इस अचैओं अर्फ्चेरियाइस अहें डिकिन न लींचर करें लेकिंठ लेकिन से चलेचेज हैं लेकिन नेकर बॉलते हैंं और रिलेशन्शिप यह कैसा स्टेबलिश करते हैं सेप्रोफाइटिक और पैरासाइटिक रिलेशन्शिप स्टेबलिश करते हैं अब टैंपरेचर पी एच और ऑक्सीजन के बेसिस पे यह कुछ डिफरेंट इन्वार्मेंटल फैक्टर से उनके बेसिस पे भी हमने इनको डिफरेंट नेम्स दे रखें जैसे जो की नॉर्मल टैंपरेचर पे सर्वाइफ कर जाते हैं उनको हमीजोफिल्स बोलते हैं जो हार उच्पेश बीफिल्स नॉट्रोफिल्स रिफरेंट पेश होना चाहिए उनके लिए न्यूट्रल होना चाहिए और एक होता है बेस विल्स जो के एलकलाइन पीछ पे पे प्रो कर से हैं ठीक है ऑक्सीजन की डिपेंडेंजिए के बेसिस पे जिनको ऑक्सीजन पर देखियेगा एक आपका होता है ओटू ज्ञादा रिकौार्इ नहीं होना फिर एक आपका होता है कि माइक जिनमें क्या होता है लो ओटू की रिक्वाइर्मेंट होती है फिर आपके बाइस चाहिए सेंसिटीवीट्न के बेसिस पर बी और आपके chemical agent के basis पर भी I hope यहां तक आप सभी को समझ में आ गया होगा आज की class हम यहां पर रैप अप करते हैं next हम कल देखेंगे ठीक है थांक यू